आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
दक्षिण विधानसभा से सपा प्रत्याशी विनय अग्रवाल जनसंपर्क कर जनता से वोट मांग रहे हैं। राजा मंडी क्षेत्र में चुनावी दौरा करने पर विनय अग्रवाल को मतदाताओं का भरपूर समर्थन मिला। वह अपनी जीत का दावा कर रहे हैं। सपा से दक्षिण विधानसभा प्रत्याशी विनय अग्रवाल विधानसभा चुनाव में प्रतिदिन सुबह जनसंपर्क कर मतदाताओं से चुनाव में जीत के लिए वोट मांग रहे हैं। शनिवार को विनय अग्रवाल ने राजा मंडी, सेंट जॉन्स पुल क्षेत्र में दौरा किया। इस दौरान विनय ने क्षेत्रीय लोगों की समस्याओं को सुना। विनय ने कहा कि दक्षिण विधानसभा क्षेत्र में नाली, खरंजा और सड़कों की समस्याओं का अंबार लगा हुआ है। इससे पहले क्षेत्रीय विधायक ने इन समस्याओं की तरफ़ ध्यान नहीं दिया है।
निश्चित रूप से आज हमने गोकुलपुरा राजा मंडी बाजार अशोकनगर क्षेत्र किया और वहाँ की जनता में बड़ा स्नेह मिल रहा है, हमसे बहुत स्नेह मिल रहा है। दस साल से जनता झेल रही है, जनता के द्वार कोई नहीं गया, लोग विधायक जी को ढूंढ रहे हैं, विधायक जी का पता नहीं है, बुरा हाल है गलियों का। और व्यापारी बहुत खुश हुआ देख के, बोला बदलाव, एक अच्छा व्यक्ति आया है, निश्चित रूप से बदलाव होगा। व्यापारियों का के लिए संघर्ष करने वाला व्यक्ति विनय अग्रवाल हमारे बीच में जब आया है तो निश्चित रूप से हम उसको प्यार देंगे और माननीय अखिलेश यादव जी की सरकार बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएँगे, क्योंकि वो जानते हैं माननीय अखिलेश यादव जी व्यापारियों के कितने हितैषी हैं। अभी कोरोना काल में जिस तरीके से व्यापारियों का नुकसान हुआ है, देख लीजिए, चाहे नोटबंदी के कारण हुआ हो, चाहे कोरोना काल के कारण हुआ हो, व्यापारियों के लिए कोई ऐसी नीति नहीं बनी जिससे कि व्यापारियों का रोजगार अच्छा हो सके।
अशोकनगर राजामंडी बाजार में जिस तरीके से जन जन, जन समर्थन व्यापारियों का मिला है, वो एक बहुत बड़ा संदेश है। भारतीय जनता पार्टी की लंबे समय से सरकार में व्यापारियों का जो उत्पीड़न हुआ है, वह व्यापारी उससे त्रस्त हैं और विनय अग्रवाल जी की पृष्ठभूमि रही है कि विनय अग्रवाल जी ने व्यापारियों के लिए बहुत ही संघर्ष किया है और उन्हें न्याय दिलाने का काम किया है। व्यापारियों ने कहा है कि हम एकजुट होके और बिल्कुल ताकत के साथ समाजवादी पार्टी को और विनय अग्रवाल जी को जिताने का काम करेंगे, जिससे कि विनय अग्रवाल जी जीतने के बाद विधानसभा में ताकत से व्यापारियों की आवाज़ उठाने का काम करें।
राजा मंडी बाज़ार में पहुँचने पर व्यापारियों ने विनय का गर्मजोशी से स्वागत किया। जनसंपर्क में विनय के साथ साथ चल रहे सपा लोहिया वाहिनी के राष्ट्रीय प्रवक्ता राहुल चतुर्वेदी ने कहा कि केंद्र और प्रदेश की भाजपा सरकार में व्यापारी काफ़ी परेशान हैं। व्यापारियों को कभी नोटबंदी तो कभी जीएसटी के नाम पर परेशान किया जा रहा है, पर अब ये ज़्यादा दिन चलने वाला नहीं है।
आप ये देखिए कि आगरा में एक्सप्रेस जो माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया था, उसके संग संग एक इनर रिंग रोड बनाई थी, जो एक फ़र्स्ट लेन बनी थी, इसके नीचे नदी का एक पुल भी था। दूसरा फ़ेज़ बनना था रमाडे से ग्वालियर रोड तक। आप देखिए दूसरे फ़ेज़ में पाँच साल तक क्या हुआ, कोई नहीं, सिवाय केवल जुमलेबाजी के कुछ भी नहीं है। पंद्रह लाख की तो मैं बात ही नहीं करता कि पंद्रह लाख की बात करना ही बेकार है, लेकिन लोगों के अंदर जो बचे हुए खाते में पैसे थे वो भी निकालने का काम सरकार ने किया है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि बदलाव निश्चित है और बाईस में निश्चित ही बदलाव होगा।
सपा प्रत्याशी विनय अग्रवाल को चुनाव में वैश्य समाज के लोगों का काफ़ी समर्थन मिल रहा है। सी न्यूज़ के लिए अजय बहादुर की रिपोर्ट।